दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर आप लोगों का ShiWaliQ ऑनलाइन क्लासेस में। दोस्तों आज विज्ञान के एक और टॉपिक के साथ आप लोगों के साथ जुड़ने का मौका मिला। दोस्तों मैं यही उम्मीद लेकर के चला हूं कि आप अपने समय का बहुत अच्छे से सदुपयोग कर रहे हैं। अभी आप एग्ज़ाम्स की यदि प्रेपरेशंस कर रहे हैं तो आप अप पढ़ अपने पढ़ने के लिए दोस्तों समय ज़रूर निकालें, क्योंकि कल आपको देने के लिए परीक्षाएं तो होंगी लेकिन पढ़ने के लिए आपके पास समय नहीं होगा। तो आप अपने समय का सदुपयोग करें, पढ़ते रहिए, नई नई चीज़ें पढ़ते रहिए, ध्यान लगा के पढ़िए। ये मेरी आपसे विनती है, क्योंकि दोस्तों हमारी जो ज़िंदगी है, हमारी ज़िंदगी सिर्फ हम बदल सकते हैं और कोई नहीं हमारी ज़िंदगी बदल सकता। तो आप अपने अपना जो समय है उसका सदुपयोग करें, अच्छी अच्छी चीज़ों में अपना समय व्यतीत करें। तो आइए देखते हैं दोस्तों आज का जो अपना टॉपिक है वो शुरू करते हैं। दोस्तों ये विज्ञान का पहला टॉपिक है, तो मैंने कुछ सोचा कि टॉपिक भी शुरू कर देता हूँ विज्ञान के। तो उसी श्रृंखला में आज विज्ञान का ये पहला टॉपिक है। थोड़ा सा आपको विज्ञान के बारे में थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। विज्ञान दोस्तों, जब हम किसी भी चीज़ के बारे में जानने की इच्छा रखते हैं या किसी भी चीज़ के बारे में जानते हैं, उसे विज्ञान कहते हैं। विज्ञान तथ्यों के साथ साथ विज्ञान प्रयोगों पर भी आधारित होता है। तो विज्ञान को हम तीन मुख्य शाखाओं में बांटते हैं, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान और भौतिक विज्ञान। दोस्तों रसायन विज्ञान में हम रसायन के बारे में पढ़ते हैं, हम परमाणु के बारे में पढ़ते हैं, हम अणु के बारे में पढ़ते हैं, हम तत्वों के बारे में पढ़ते हैं, उसके बाद हम यौगिकों के बारे में पढ़ते हैं, उनका क्या नेचर होता है इसके बारे में पढ़ते हैं, वो किस तरीके से एक दूसरे से अभिक्रिया करते हैं, इन सब चीज़ों को हम रसायन विज्ञान में पढ़ते हैं। इसी प्रकार से जीव विज्ञान में हम जीवों के बारे में पढ़ते हैं, सजीवों के बारे में पढ़ते हैं, जो चीज़ें सांस लेती है, जिनमें जान होती है, उन चीज़ों को हम जीव विज्ञान में पढ़ते हैं। और भौतिक विज्ञान में भी हम कुछ टॉपिक पढ़ते हैं दोस्तों, जैसे गुरुत्वाकर्षण हम भौतिक विज्ञान में पढ़ते हैं, गति के नियम हम भौतिक विज्ञान में पढ़ते हैं, उसके बाद उपग्रहों के बारे में हम भौतिक विज्ञान में पढ़ते हैं, और भी कुछ विषय हैं जिन्हें हम भौतिक विज्ञान में पढ़ते हैं। जैसे जैसे समय आता रहेगा हम एक एक टॉपिक डिस्कस करते रहेंगे। तो शुरुआत हम दोस्तों जीव विज्ञान से करेंगे। जीव विज्ञान को मुख्य रूप में दो भागों में बांटा हुआ है, एक है जंतु विज्ञान, दूसरा है पादप विज्ञान। जंतु विज्ञान दोस्तों जिसे हम जूलॉजी कहते हैं, जानवरों के अध्ययन को या जंतुओं के या जीवों के अध्ययन को हम कहते हैं दोस्तों, जंतुओं के अध्ययन को हम कहते हैं जूलॉजी। और पेड़ पौधों के अध्ययन को हम बॉटनी कहते हैं। पेड़ पौधों के अध्ययन को हम बॉटनी कहते हैं। अब कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि पेड़ पौधे तो जीवित नहीं है, तो दोस्तों पेड़ पौधों में भी जान होती है। अगर आपको ध्यान हो एक वैज्ञानिक है जगदीश चंद्र बसु, उन्होंने हमें ये बताया कि पेड़ पौधों में भी जान होती है। चलिए आगे देखते हैं। आज हम अपने शरीर से जुड़े हुए कुछ अध्ययनों को डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो आइए एक एक करके कुछ जो भी अध्ययन है हमारे शरीर से जुड़े हुए उन्हें हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों डिस्कस करते हैं न्यूरोलॉजी। न्यूरोलॉजी हम दिमाग के अध्ययन को कहते हैं। The study of brain is called neurology. यदि आपको दोस्तों परीक्षाओं में सवाल पूछा जाए कि हमारे दिमाग की सबसे छोटी इकाई कौन सी है, या फिर सवाल यूँ भी पूछा जा सकता है कि दिमाग की सबसे छोटी संरचनात्मक या फिर क्रियात्मक इकाई कौन सी है, तो दिमाग की जो सबसे छोटी इकाई या दिमाग का सबसे छोटा जो यूनिट होता है दोस्तों उसे कहते हैं न्यूरॉन। दोस्तों आप इस बात का ध्यान रखिएगा, न्यूरॉन हमारे दिमाग की सबसे छोटी इकाई होती है, सबसे छोटी कोशिका होती है दिमाग की। लेकिन यदि आपको सवाल पूछा जाए कि मानव शरीर के सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है, मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है, तब भी आपका जो जवाब होगा दोस्तों वो होगा न्यूरॉन। ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, आंखों के अध्ययन को कहते हैं हम दोस्तों ऑफ्थैल्मोलॉजी। आंखों के अध्ययन को हम कहते हैं ऑफ्थैल्मोलॉजी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है ओडोंटोलॉजी। तो दांतों के अध्ययन को हम कहते हैं दोस्तों ओडोंटोलॉजी। दांत दोस्तों हमारे बत्तीस होते हैं, किसी किसी के दांत ये बहुत लेट निकलते हैं, अट्ठाईस दांत, अट्ठाईस के बाद किसी का अट्ठाईस होते हैं, किसी के उनतीस होते हैं, किसी के थर्टी होते हैं, तीस। तो दोस्तों दांतों की संख्या बत्तीस होती है। कभी-कभी सवाल पूछते हैं जी दूध के दांतों की संख्या कितनी होती है, या बच्चों में जो दूध के दांत होते हैं उनकी संख्या दोस्तों बीस होती है। दांतों की जो सबसे बाहरी परत होती है दोस्तों उसे कहते हैं इनेमल। इनेमल हमारे शरीर का सबसे कठोर पदार्थ है। मानव शरीर का सबसे कठोर पदार्थ इनेमल है। इस सवाल को यूं भी पूछते हैं कि दांतों की सबसे बाहरी परत क्या कहलाती है। दांतों की सबसे बाहरी परत दोस्तों उसे इनेमल ही कहते हैं। दांतों से जुड़ी एक बीमारी होती है उसे कहते हैं फ्लोरोसिस, चितकबरापन। आगे देखते हैं डर्मेटोलॉजी। डर्मो डर्मेटोलॉजी दोस्तों, डर्मेटोलॉजी जो है ये त्वचा के अध्ययन को कहते हैं। त्वचा के अध्ययन को हम डर्मेटोलॉजी कहते हैं। और त्वचा हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग है। सवाल परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है। ऑप्शंस आपको जो भी होंगे उसमें डर्मेटोलॉजी ज़रूर होगा, तो हमारे, माफ़ कीजिएगा, त्वचा ज़रूर होगा, त्वचा या फिर चमड़ी। तो हमारे शरीर का जो सबसे बड़ा अंग है दोस्तों वो है त्वचा, और त्वचा एक अंग है, इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट है दोस्तों कार्डियोलॉजी। हृदय के अध्ययन को या दिल के अध्ययन को हम कार्डियोलॉजी कहते हैं। दिल के अध्ययन को हम कार्डियोलॉजी कहते हैं। हमारे दिल में चार कोश होते हैं, फोर चैम्बर होते हैं हमारे दिल में। और दिल का मुख्य कार्य कई बार पूछा जा चुका है सवाल परीक्षाओं में। तो दिल का कार्य होता है दोस्तों रक्त को पंप करना। दिल का कार्य होता है रक्त को पंप करना, ये सवाल परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। उसके बाद नेक्स्ट है दोस्तों पल्मोनोलॉजी। तो पल्मोनोलॉजी हम कहते हैं फेफड़ों के अध्ययन को। फेफड़ों के अध्ययन को कहते हैं पल्मोनोलॉजी। जो टीबी की बीमारी होती है ट्यूबरक्लोसिस, जिसे हम क्षय रोग भी कहते हैं, तो टीबी की बीमारी जो है वो फेफड़ों को प्रभावित करती है। आगे देखते हैं दोस्तों, रक्त के अध्ययन को हम कहते हैं हीमेटोलॉजी। ब्लड यानी कि रक्त के अध्ययन को हम हीमेटोलॉजी कहते हैं। सवाल कई बार पूछा जाता है कि रक्त कोशिकाओं का निर्माण कहाँ पे होता है, तो रक्त कोशिकाओं का निर्माण दोस्तों अस्थि मज्जा यानी कि बोन मैरो में रक्त कोशिकाओं का निर्माण होता है। ये सवाल परीक्षाओं में कई बार पूछा जा चुका है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं गैस्ट्रोलॉजी। तो गैस्ट्रोलॉजी दोस्तों पेट यानी कि अमाशय के अध्ययन को हम गैस्ट्रोलॉजी कहते हैं। और कई बार सवाल पूछा जा चुका है कि हमारे पेट में कौन सा अम्ल पाया जाता है, पेट में कौन सा अम्ल, अम्ल को इंग्लिश में एसिड कहते हैं, तो हमारे शरीर, हमारे पेट में कौन सा अम्ल होता है, तो हमारे पेट में जो दोस्तों अम्ल होता है वो होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, यानी कि एच सी एल हमारे पेट में पाया जाता है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है दोस्तों सवाल पूछा जा सकता है कि वृक्क या फिर किडनी के अध्ययन को हम क्या कहते हैं, तो किडनी के अध्ययन को कहते हैं हम नेफ्रोलॉजी। किडनी के अध्ययन को हम कहते हैं दोस्तों नेफ्रोलॉजी। किडनी हमारे शरीर का मुख्य उत्सर्जन अंग है। किडनी हमारे शरीर का मुख्य उत्सर्जन अंग है। तो किडनी की सबसे छोटी इकाई, वृक्क की सबसे छोटी संरचनात्मक या फिर क्रियात्मक इकाई यदि पूछा जाए तो सवाल का जवाब होगा नेफ्रॉन। दिमाग की यदि सबसे छोटी इकाई पूछा जाए तो आपका आंसर होगा न्यूरॉन। तो ये न्यूरॉन और nephron exam point of view से बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको परीक्षाओं में यदि सवाल पूछा जाए दोस्तों रक्त का, रक्त को कौन साफ करता है, और ऑप्शन में यदि किडनी है तो आपका जवाब किडनी ही होगा, क्योंकि किडनी का काम जो रक्त है उसको फिल्टर करना होता है, उसको छानना होता है, या फिर दूसरे शब्दों में कहूँ कि रक्त को साफ करना दोस्तों किडनी का ही काम है। किडनी ये जो रक्त को साफ करती है, रक्त का जो छानती है, इस प्रोसेस को हम कहते हैं हीमोडायलिसिस। हीम शब्द का मतलब रक्त होता है दोस्तों। हीमोडायलिसिस का मतलब है रक्त को साफ करने की प्रक्रिया।
और परीक्षाओं में सवाल पूछा जाता है कि हीमोडायलिसिस या फिर डायलिसिस लिखा होता है कि डायलिसिस शब्द जो है शरीर के किस अंग से जुड़ा हुआ है। तो डायलिसिस या फिर हीमोडायलिसिस दोस्तों वो किडनी यानी कि वृक्क से जुड़ा हुआ है। अगला अध्ययन जो है वो दोस्तों वो है ऑर्थोलॉजी, इसे हम ऑस्टियोलॉजी भी कहते हैं। हड्डियों के अध्ययन को हम दोस्तों और ऑस्टियोलॉजी या फिर ऑर्थोलॉजी कहते हैं। मानव के शरीर में 206 हड्डियां होती हैं। हमारे शरीर की जो सबसे बड़ी हड्डी होती है दोस्तों उसका नाम है फीमर। हमारे शरीर की जो सबसे छोटी हड्डी होती है उसका नाम है स्टेपीज। ये स्टेपीज दोस्तों ये कान के मध्य भाग में पाई जाती है। कान में कुल हड्डियां छह होती हैं, लेकिन हमारे कान की जो सबसे छोटी हड्डी होती है आ, आ, उसका नाम है, कान की ही नहीं बल्कि हमारे शरीर की जो सबसे छोटी हड्डी होती है उसका नाम दोस्तों स्टेपीज है, स्टेपीज। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है दोस्तों ये हिपैटोलॉजी है। हिपैटोलॉजी हम यकृत या फिर जिगर के अध्ययन को कहते हैं, यानी कि द स्टडी ऑफ लीवर. तो हेपेटाइटिस जो है ये यकृत को ही प्रभावित करती है। पीलिया जिसे हम जॉन्डिस कहते हैं, जिसमें शरीर पीला पड़ जाता है, पीलिया शरीर के किस अंग को प्रभावित करती है? पीलिया शरीर के अंग यकृत को ही प्रभावित करती है। यूरिया का निर्माण कहाँ पे होता है? यूरिया का निर्माण भी यकृत में होता है। हालांकि यूरिया का जो उत्सर्जन है दोस्तों, यूरिया का उत्सर्जन वृक्क में से होता है, क्योंकि वृक्क हमारे शरीर का मुख्य उत्सर्जन अंग है। लेकिन यूरिया का निर्माण यदि पूछा जाए तो यूरिया का निर्माण ध्यान रखिएगा यकृत में ही होता है। पित्तरस जिसे हम बाइल जूस कहते हैं, पित्तरस का निर्माण भी दोस्तों यकृत में ही होता है। पित्तरस का निर्माण भी यकृत में ही होता है। लेकिन यदि आपसे सवाल पूछा जाए कि पित्तरस का भंडारण कहाँ पे होता है, पित्तरस इकट्ठे कहाँ पे होता है, तो पित्तरस दोस्तों पित्ताशय में, जिसे हम गॉल ब्लैडर कहते हैं, पित्तरस का भंडारण या फिर संचय जो होता है दोस्तों वो पित्ताशय या फिर गॉल ब्लैडर में पित्तरस का भंडारण होता है। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और कुछ महत्वपूर्ण अध्ययन हैं दोस्तों जो परीक्षाओं में पूछे जाते हैं अक्सर, तो वो है जैसे मिट्टी के अध्ययन को हम पीडोलॉजी कहते हैं। उसका जो कैंसर का अध्ययन होता है दोस्तों, कैंसर के अध्ययन को हम ऑन्कोलॉजी कहते हैं। ध्यान रखिएगा, कैंसर के अध्ययन को हम ऑन्कोलॉजी कहते हैं। एक शब्द है ल्यू, ल्यूकेमिया। ल्यूकेमिया सवाल पूछा जाता है ल्यूकेमिया क्या है, तो ये जो ल्यूकेमिया है दोस्तों ये ब्लड कैंसर को हम कहते हैं। जो रक्त का कैंसर होता है उसे हम ल्यूकेमिया कहते हैं। लेकिन यदि आपसे सवाल पूछा जाए कि कैंसर के अध्ययन को कहते हैं, कैंसर के अध्ययन को हम क्या कहते हैं, तो हम कहते हैं कैंसर के अध्ययन को ऑन्कोलॉजी या फिर इसको रेडियोलॉजी भी कहते हैं। ऑर्निथोलॉजी पक्षियों का अध्ययन होता है दोस्तों, ऑर्थोलॉजी हड्डियों का अध्ययन होता है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। लिथोलॉजी हम चट्टानों के अध्ययन को कहते हैं। सिज्मोलॉजी दोस्तों हम भूकंप का जो अध्ययन हम करते हैं।
उसे हम सिज्मोलॉजी कहते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, आप अपनी पढ़ाई के लिए, स्टडीज़ के लिए ज़रूर समय निकालें, क्योंकि आज हमारे द्वारा किया गया जो त्याग है वही हमारे आने वाले कल को डिसाइड करेगा कि वो कैसा होगा। तो आज दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। फिर अगले वीडियोस में आपसे मिलते रहेंगे। आपको यदि ये वीडियो पसंद आया हो, आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को SCBRIBE करें दोस्तों। यूं ही आगे वीडियोस में, अगले वीडियोस में आपसे मिलते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।